बड़ी खबर ये आ रही है कि विकास दूबे मामले में सुप्रीम कोट में जनहित याचिका दायर की गई है हाला कि ये कल देर रात ही कर दी गई थी और इसमें यूपी पुलीस की भूमिका की जाच की मांग की गई थी और कल देर रात दायर इस याचिका में विकास दूबे कि encounter किये जाने की आशंका जाहिर की गई थी तब तक encounter नहीं हुआ था क्योंकि कल देर रात इस याचिका को दायर किया गया था ये देखिए बड़ी ख़बर हम आपको बता रहे है कि सुप्रीम कोट में जनहित याचिका कल ही दायर कर दी गई थी और यूपी पुलीस की जो भ कर भी सकते हैं ये भी ख़बर सामने आ रही है याचिका में कहा गया है कि मीडिया रिपोर्ट से लग रहा है कि विकास दूबे ने महाकाल मंदिर में गाड को खुद ही जानकारी दी मध्यप्रदेश पुलीस को खुद ही गिरफतारी दी ताकि मुटभेड से बचा जा सके याचिका में आशंका जताई गई थी कि यूपी पुलीस विकास का एंकाउंटर कर सकती है ये बड़ी ख़बर इस वक्त सामने आ रही है और कल ये याचिका दायर की थी और आज इस पर सुनवाई की मांग की थी याणि त्वरित इस पर सुनवाई की जाए और इसलिए कल देर रात ये जनहित याचिका घंश्याम उपाध्याय नाम के वकील ने दायर की थी और तरह तरह की आशंकाएं इसमें जताई थी एंकाउंटर को लेकर भी आशंका थी घंश्याम उपाध्याय को अपनी याचिका में इसका जिक्र किया उन्होंने याचिका में ये भी कहा गया है कि मीडिया रिपोर्ट से लग रहा है कि विकास दूबे ने महाकाल मंदिर में गाड को खुद ही जानकारी दी है वो यानि मीडिया रिपोर्ट के आधार पर उन्होंने अपनी याचिका में इस बात का हवाला दिया है मद्रदेश पुलीस को खुद ही गिरफतारी दी ताकि मुटभेड से बच सके याचिका में आशंका जताई गई थी कि यूपी पुलीस विकास का एंकाउंटर कर सकती है और मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ये समझ आ रहा है कि उसका एंकाउंटर हो सकता है हमारे साथ प्रभाकर मिश्रा जुड़ गए है प्रभाकर क्या जानकारी अब तो ये सुनवाई क्यूंकि एंकाउंटर से पहले कल जनहित याचिका दायर की गई थी आज क्या ये सुनवाई होगी प्रभाकर से हम संपर्ख सादे की कोशिश करते हैं लेकिन बड़ी ख़बर आपको सुप्रीम कोट से इस वक दे रहे है विकास दूबे मामले में ये जनहित याचिका कल देर राद दायर कर दी गई थी कल दिन भर की जिस तरह की तस्वीरे और जिस तरह की रिपोर्ट सामने आ रही थी उसके बाद घंशा मुपाध्या नाम के वकील ने ये याचिका दायर की और इसमें यूपी पुलीस की भूमिका की जाच की मांग की और साथी विकास दूबे के एंकाउंटर किये जाने की आशंका जाहिर की थी इस जनहित याचिका के जरिये और ये भी चाहते थे घंशा मुपाध्या कि आज यानि तब तक तो एंकाउंटर नहीं हुआ था आज इसकी सुनवाई हो तो विकास दूबे को भी लगता था कि उसका इंकाउंटर हो सकता है और विकास दूबे ने इसलिए अपना सरेंडर किया और विकास दूबे ने खुद गाड को जाकर अपना नाम बताया ये बात उन्होंने अपनी याचिका में लिखी और ये देखिए अब आपको विकास दूबे का शव जो की है तो कवर्ड लेकिन उसके उपर क्योंकि उसको अपनी पहचान से बड़ा प्यार था कल बता रहा था बड़ी एंट के साथ कि मैं हूं विकास दूबे कानपूर वाला तो लीजिए कानपूर के अस्पताल में ही कि शरीर पर उसके नाम की पट्टी लगा दी गई है विकास दूबे कि अधिके कल की भी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं वह वह तस्वीर जब यह महाकाल मंदिर में पहुंचा था और एक बैग हाथ में लिए दर-दर भटक रहा था उस समय इसको समझ नहीं आ रहा था क्या करे बहुत दिमाग लगाने की कोशिश की और जब इस शातिर अपरादी ने खूब दिमाग दोड़ाया तो इसको लगा कि महाकाल मंदिर सबसे अच्छा स्थान है जहां पर शायद बचा जा सकता है सावन का महीना चल रहा है महाकाल मंदिर हूब भीड तो एंकाउंटर होने की कोई भी आशंका नहीं थी इसके लिए राजीव रंजन हमारे साथ इस वक्ट न्यूज रूम से मौझूद है राजीव यह देखे तस्वीर हम दिखा रहे हैं अपनी पहचान जो कल बता रहा था मैं हूँ विकास जूबे कानपूर वाला तो लीजिये कानपूर में ही इसके नाम की पट्टी लगा दी शरीर पे जुड़ गए हैं और यह जो जन्हित याची का कल दायर की गई थी उस पर मैं इंसे सवाल पूछना चाहती हूं प्रभाकर क्या आज अब एंकाउंटर के बाद इस पर सुनवाई होगी प्रभाकर आपको मेरी आवाज आ रही है प्रभाकर सक्षाद मेरी आवाज नहीं पहुच पा रही है जानना में यह चा रही थी चूंकि यह याची का कल ही इस आशंका को जाहिर करते हुए दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट में घंशा मुपाध्या नाम के वकील द्वारा कि इसका एंकाउंटर हो सकता है और आज ही सुनवाई की मांग की थी कि आज त्वरेत रूप से इसकी सुनवाई की जाए लेकिन आप एंकाउंटर हो गया जिस बात की आशंका जाहिर की थी वो काम हो गया तो क्या उसी जन्हत याचिका पर आज सुनवाई होगी पर लेकिन आज सुनवाई हो गया जाज एंकाउंटर कि इसकी सुनवाई हो गया जाए कि कि आज सुनवाई हो गया जाज नाए